RBI के 19 मई के नोटिफिकेशन के तहट ये सूचना दी गई है कि 2000 रुपे का जो नोट है वो सर्किलेशन से विड्रोव किया जाए इसके सम्मन में जनता में खोड़ी सी शंका है, कुछ सवाल पैदा हो गए है और शायद कुछ रामतिया भी है तो इसके सम्मन में स्पष्ट करना है, नोटिफिकेशन भी ये साफ साफ बताता है कि अभी 2000 रुपे का नोट कोई भी दुकानदार लेने से मना नहीं कर सकता है और आप 2000 रुपे का नोट आराम से जाके नजदीकी बैंक की ब्रांच पे एक्स्चेंज करा सकते हैं अगर कोई बैंक ब्रांच, 2000 का रुपे का नोट लेके उसको एस्चेंज करने से मना करती है तो आप उसकी शिकायर तत्काल प्रशासन को दर्च करा सकते हैं इस पे हम कारवाई करेंगे पर फिलाल 2000 की नोट को लेके कोई भी पैनिक करने की कोई कन्फूजन में रहने की कोई आवशक्ता नहीं है यह अभी भी legal tender है और आप इसको इस्तमाल कर सकते हैं दुकांदार भी इसको लेने से मना न करें और दुकांदार भी अपने सर पर कोई चिंता न रखीं अगर कोई हिचके चाहट है कि बैंक नहीं लेगा या बैंक लेने से मना करेगा तो इसके सम्मझ में भी आप मारे पास संपर करके इसमें कोई भी ख्लैरिफिकेशन का पर सकते है